तो वन पॉइंट में हमने बताया था कि एक सिंगल पॉइंट बनता है, ऑब्जेक्ट की सारी लाइन एक पॉइंट में मिलती हैं। तो पहले तो हम एक room को बता रहे हैं कि किस समय आप किस सिचुएशन पर होगे कि room आपको वन पॉइंट से दिखेगा। ठीक है, तो पहले तो हम थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दे लो आपको, ये room है एक तरह का, क्लियर हो रहा है?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, यहां से गेट है, ये गेट है आपका room पे जाने के। तो यहां पर अब आप क्लियर हो रहा होगा कि एक room है। अब जैसे कि आपको हम एक ये room दे दें, है ना, एक room दे दें और बोले कि आपको अपना ऑफिस इसमें सेटल करना है, मतलब कि व्यवस्थित करना है, और ऑफिस किस चीज का है वो ये भी मायने रखता है वहां पर। तो जैसे कि अगर हम कहते हैं किसी डॉक्टर का ऑफिस है, क्लिनिक है, या किसी इंजीनियर का है, आर्टिस्ट का है, किसी टीचर का है, तो ऑफिस मतलब किसी जिसका होता है उसके अकॉर्डिंग वहां पर इन्वायरमेंट क्रिएट किया जाता है, है ना। अब जैसे किसी आर्टिस्ट का है तो आर्टिस्ट के अकॉर्डिंग room कैसा होना चाहिए, है ना, वहां आसपास चीजें किस तरह की रहनी चाहिए। डॉक्टर है तो डॉक्टर के अकॉर्डिंग ऑफिस का व्यू कैसा होना चाहिए, वहां पर इन्वायरमेंट जो होगा वो कैसा दिखना चाहिए, वो सारी चीजें उसके अकॉर्डिंग हम व्यवस्थित करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम बाउंड नहीं कर रहे हैं कि अभी किसका ऑफिस है, लेकिन हम यहाँ पर एक ऑफिस का व्यू बनाने जा रहे हैं। ठीक है, अभी हम बाउंड नहीं करेंगे आप। तो वन पॉइंट में आप room को जब बनाएंगे, इस तरह का room जब बनाएंगे, तो कहां पर आप खड़े होके देखेंगे कि room आपको ये वन पॉइंट से दिखेगा। देखो, और हम drawing कर रहे हैं इसकी एक, ये है थोड़ा साइड से दिख रहा है, इसमें क्या है ना फ्रंट से दिख रहा है, इसको क्या थोड़ा साइड से देखा जा रहा है, तो ये व्यू दिख रहा है, इधर का भी दिख रहा है। क्लियर हो रहा है ऋतुराज, समझ में आ रहा है बेटा आपको?
Yes sir.
ठीक है, तो यहाँ पर हम सबसे पहले समझाना क्या चाह रहे हैं कि आप किस जगह पे खड़े होगे कि room आपको वन पॉइंट से दिखेगा।
हाँ।
ऐसा नहीं कि आप room के किसी भी जगह खड़े होके room को वन पॉइंट से देख लें। तो वन पॉइंट में देखने के लिए हमें क्या चाहिए, अगर हम यहाँ पर खड़े हो जाएं, room के अंदर जाएं और वाल के यहाँ पर खड़े हो जाएं, तो सामने की वाल दिखेगी हमें, ठीक है। जब सामने की वाल दिखेगी तो ये लाइन कितने डिग्री पर होनी चाहिए, 180 डिग्री पर वाल के। जब हम सामने से देखेंगे, यहाँ खड़े हैं तो सामने देखेंगे, यहाँ खड़े हैं तो सामने देखेंगे, लेकिन देखेंगे सामने, ठीक है। तो ये लाइन हमारे किस व्यू में आनी चाहिए, 180 डिग्री में, क्योंकि वन पॉइंट में क्या होता है कि ऑब्जेक्ट की लाइन हमारे 180 डिग्री पर होनी चाहिए। क्लियर हो रहा है? अपोजिट नहीं देखेंगे, हम यहाँ खड़े हैं तो इधर देखेंगे, ठीक है, तो ही आपका वन पॉइंट का व्यू आएगा। अब यहाँ खड़े होकर इधर नहीं देखना है, इस वाल की तरफ, सामने देखना है आपको। ऋतुराज क्लियर हो रहा है?
हाँ सर।
ओके, तो हमें कहाँ देखना है, अगर हम वाल में इस जगह पे खड़े हैं तो सामने की वाल पर, अगर यहाँ पे खड़े हैं तो सामने की वाल पर, यहाँ खड़े हैं तो इधर, इस तरफ खड़े हैं तो इधर, मतलब अपने सामने देखना है। आप थोड़ा साइड में हो सकते हैं लेकिन सामने ही देखेंगे, नहीं कि यहाँ खड़े हो तो आप इस कॉर्नर की तरफ देखें, ये नहीं देखना है, आपको सामने देखना है। वन पॉइंट, ठीक है। टू पॉइंट में क्या होता है, आप कॉर्नर पर खड़े होंगे और कॉर्नर की तरफ देखेंगे, ये होता है टू पॉइंट। इस कॉर्नर पर खड़े होंगे तो इधर को देखेंगे। यहां से अब आप room क्लियर हो रहा होगा कि हम room में किस जगह खड़े होकर वन पॉइंट का व्यू देख सकते हैं। तो आप एक room पे ही बैठे होंगे, आप जरा एक बार अपने आप को जरा ध्यान दो कि जिस room पे बैठे हो वाल के सेंटर पर जाओ, किसी भी वाल के सेंटर पर या थोड़ा साइड पर, सामने देखो, ये लाइन आपकी सामने की वाल की लाइन बिल्कुल 180 डिग्री पर होनी चाहिए, वो है one Point drawing, ठीक है। तो आज जरा थोड़ा सा प्रैक्टिकली करके देखो आप लोग, धानवी,
हाँ, देख रहा हूँ।
है ना। हाँ, तो वो चीजें आप क्या है ना कि drawing को हमेशा ना बहुत प्रैक्टिकली देखना है, वो बहुत जल्दी कवर करेंगे आप। अगर आप ऐसे रफली आप ध्यान देंगे अगर आप बातों में तो वो चीज नहीं आएगा, आप थोड़ा प्रैक्टिकल करो चीजों को, बहुत जल्दी समझ में आएगा। तो हमें क्या करना है, room सबसे पहले बनाना है। तो हम क्या देखेंगे, room के यहाँ पर खड़े होंगे तो ये दिखेगा, इधर देखेंगे तो दिखेगा। अब बात आती है कि यहाँ पर देखेंगे तो सामने क्या दिखेगा, ये वाल। अगर इधर से देखेंगे तो सामने की ये वाल। समझ में आ रहा है?
Yes sir.
Okay, चलो अब हम बनाएंगे room. One Point drawing से अब room बनाएंगे, किस तरह से बनेगा, ठीक है। तो हम कहाँ पर हैं, room के अंदर एंटर हुए, ये गेट है, जैसे ही अंदर गए तो यहाँ सामने देखेंगे तो पीछे की वाल दिखेगी आपको? नहीं दिखेगी। दिखेगी क्या?
जैसे ही आप गेट से अंदर होगे तो जिस वाल की तरफ पीछे होगी जो वाल, एक वाल, तो वो वाल तो दिखेगी नहीं आपको, सामने की वाल की लाइन दिखेगी ये, तो सामने की वाल की लाइन को ड्रॉ करना है आपको। ठीक है, समझ में आ रहा है?
हाँ सर।
और आई लेवल कहाँ जाएगा? सेंटर पर, क्योंकि वाल की हाइट कितनी होती है, room की वाल की हाइट कितनी होती है? 10 फीट, 10 फीट का होता है ना room, समथिंग 10 फीट, 11 हो सकता है, 9 भी हो सकता है, लेकिन 10 समथिंग रेशियो ज्यादा रहता है। धानवी समझ में आ रहा है? हेलो,
हाँ सर।
ओके। धानवी आवाज नहीं आ रही क्या मेरी?
नहीं सर, आ रही है।
आ रही है, ओके। तो room का रेशियो क्या रहता है? 10 फीट room के, मतलब कि आपके फर्श से छत की हाइट क्या रहती है? समथिंग 10 फीट का रहता है। ठीक है, 1 फीट आपका 12 इंच का होता है। ठीक है, आपकी जो छोटी स्केल होती है, दो स्केल आप जब जोड़ेंगे तो 1 फीट होता है, उतना 1 फीट होता है। ठीक है, अब 1 फीट आपका इतना होता है तो 10 फीट आप उससे अकॉर्डिंग रेशियो लगा सकते हैं, 10 फीट का समथिंग रेशियो रहता है छत का। ठीक है, तो अगर 10 फीट में अगर आप यहाँ पर खड़े हैं और आप खड़े होकर देखेंगे तो आई लेवल कहाँ बनेगा? जाके सेंटर में समथिंग बनेगा वाल के, क्योंकि आपकी हाइट समथिंग तो 5 फीट की होगी, है ना, 4-5 फीट का रेशियो रहता है, 5 फीट, 5.5 फीट, 6 फीट यही रहता है। तो हाफ पे पॉइंट बनेगा। तो ये पॉइंट बना आपका सामने की वाल के सेंटर पर। क्लियर हो रहा है?
हाँ सर।
ओके, तो यहां पर हम अगर खड़े हैं तो सामने देखेंगे तो क्या दिखेगा? एक वाल हमें दिखेगी सबसे आगे की, तो सामने की वाल को ड्रॉ करेंगे वो जिस तरह की, अगर इस तरह की वाल है तो ऐसे, अगर लंबा room है तो लंबी वाल आएगी, जैसा भी है। यहाँ पर हम ड्रॉ करते हैं सामने की वाल। ठीक है, हमने एक वाल ड्रॉ कर दी सामने की। देखिए जो ये हाइट है यही आप सामने रहेगा, जो ये है वो इधर रहेगा, सेम। अब पॉइंट कहाँ बन रहा था? अगर आप सेंटर पे खड़े होकर देख रहे हैं तो सेंटर पर, साइड में है तो थोड़ा साइड पर, ठीक है, जहां पर है उस जगह पॉइंट बनाएंगे।
एक सिंगल पॉइंट बना दिया, क्योंकि वन पॉइंट में हम ऑब्जेक्ट की सारी लाइनों को इस पॉइंट से ही जोड़ेंगे। ये पॉइंट बनता है जहां से आप खड़े होकर देखते हैं, जब सामने आपके, ठीक है, आपकी हाइट पर। इतना अगर समझ में किसी को ना आया हो तो बताओ, कोई डाउट है?
No, sir.
Okay, अब हम क्या करेंगे, इस room वाल के इस कॉर्नर को इस पॉइंट से जोड़ेंगे और ऐसे आगे लाइन ले लेंगे, ठीक है। और इस कॉर्नर को भी इससे जोड़ेंगे और लाइन ले लेंगे आगे। मतलब हर एक कॉर्नर को इस पॉइंट से जोड़ के आगे लाइन बढ़ा देनी है, इसे कंटिन्यू करनी है, ठीक है। इस कॉर्नर को इससे, इस कॉर्नर को इससे, इतना हो जाएगा second step।
Yes, sir.
Okay, कोई डाउट इसमें ऐसा जो समझ में ना आया हो? समझ में आना चाहिए, बहुत ही हम इजी तरीके से बता रहे हैं, है ना। ऋतुराज
हाँ सर।
समझ में आ रहा है ना बेटा? कोई भी चीज अगर समझ में नहीं आती है तो तुरंत, हाँ कोई चीज नहीं समझ में आती तो आप पूछिए, ठीक है।
सर यही वाला एक बार रिपीट कर।
हमने जो पॉइंट लिया सेंटर का, तो हम क्या करेंगे, स्केल से बताते हैं आपको। हमने एक स्केल ले ली, हम क्या करेंगे, कॉर्नर का ये पॉइंट और ये पॉइंट ऐसे स्केल रखेंगे इस पॉइंट से कॉर्नर के, और एक लाइन, चलिए इसको हम इरेज कर लेते हैं, फिर से एक बार रिपीट करते हैं, थोड़ा स्केल का यूज करके आप लोग को और आसानी से समझ में आएगा। हमने जो पॉइंट लिया, ठीक है, ये पॉइंट और कॉर्नर स्केल का यूज करेंगे आप। हमने डायरेक्ट खींच दिया था, आप वैसे भी कर सकते हैं। इसको रखेंगे और सामने आगे लाइन को ड्रॉ करेंगे। क्लियर हुआ? इसके अंदर अंदर की लाइन हम इरेज कर लेते हैं, नहीं रखते हैं, ठीक है, इसकी ब्लॉक के अंदर। अब हम क्या करेंगे, इस पॉइंट को इस कॉर्नर से, समझ में आ रहा है?
Yes sir.
हाँ।
इस पॉइंट को इस कॉर्नर से और इस पॉइंट को इस कॉर्नर से भी, ठीक है। हमने ये कर लिया, ठीक है, क्लियर हुआ? नहीं करना है
Yes sir.
Yes.
हमें। सामने जो हमारे वाल है वो वाल कैसी है उस साइज का शेप लेना है, ठीक है। 180 डिग्री 90 डिग्री, ये लाइन कितने डिग्री पर, 180 डिग्री पर, और ये 90 डिग्री पर स्ट्रेट बिल्कुल। फिर हम जो पॉइंट लिए हैं सेंटर पर, उस पॉइंट को कॉर्नर से मिलाते हुए एक लाइन ऐसे लेनी है चारों तरफ हर एक कॉर्नर को। अब आप जितने डिस्टेंस पे हैं, ये वाल जितना दूर से इस वाल को देख रहे हैं, जितना दूर खड़े हैं वो डिस्टेंस ले लेंगे यहां से, कितने डिग्री पर, 180 डिग्री पर लाइन, ठीक है। कि हम इतना दूर खड़े होकर इस room को देख रहे हैं, ठीक है। ये लाइन कितने, 180 डिग्री पर, और ये बिल्कुल स्ट्रेट ऊपर ले चले जाएंगे सीधी 90 डिग्री पर, ये भी 90 डिग्री पर, और ये फिर से 180 डिग्री पर।
Nine.
आपका room बन गया। देखिए ये फर्श है नीचे की, सामने की वाल, साइड की वाल, ये साइड की वाल, ये छत। क्लियर हुआ?